दिदी दिदी मैं एक पहली पूछूं पहली पूछना चाहते हो हाँ दिदी चलो पूछो छोटा सा है लंबी पूछ दूर दूर तक इसकी पहुंच उंगली घुमाओ संदेश पहुंचाओ चलो इसका नाम बताओ अच्छा लेकिन अब मैंने पहली बूजी है ना तुमारी हाँ दिदी तो अब मेरी बारी अब मैं तुम लोगों से पहली पूछूंगी पूछे दिदी पूछो ध्यान से सुनना टेप, टीवी, टेलिफोन और ट्रेन बतलाओ है किसकी देन मैं बताओ दिदी ना इना बताएगी विज्ञान का टेप, टीवी, टेलिफोन, रेडियो यह सब विज्ञान के यह यूं कहो कि प्रध्योगिकी के देन है और आज मैं तुम सब को दूर संचार में प्रध्योगिकी के महत्वों पर पताऊंगी ठीक है ना दिदी दूर संचार क्या होता है और दूर संचार में प्रध्योगिकी का क्या लेना देना दूर संचार क्या होता है यह जानना चाहते हो न तुम लोग पहले तुम्हें ये जानना है कि दूर संचार क्या होता है और उससे भी पहले दूर संचार की ज़रूरत क्यों पड़ी तुम सब एक बात बताओ अभी जो मैं बोल लहीं हूं तुमसे वो तुम्हें सुनाई विदे रहा है अच्छा अब फर्च करो मैं यहां से 20-25 किलमेटर दूर चले जाओं फिर तुमसे यही बात करूं तो क्या तुम्हें यहां बैटकर सुनाई देगा नहीं दीदी नहीं सुनाई देगा ना ऐसे जैसे मानव सब्यता का विकास हुआ वैसे वैसे दूर दूर तक हमें अपनी बात पहुचाने के ज़रूरत हुई है ना हाँ दीदी और इसी तरह दूर संचार का उद्भा हुआ और विज्ञान ने या योग अप्रद्योगिकी ने इसमें बहुत महत्वपून भूमी का निवाई यह तस्वीर देख रहे हो हाँ दी जानते हो यह कौन है यह है अमेरिकी विज्ञानिक सेम्यल मोर्स इन्हों ने सबसे पहले टेलिग्राफ का विश्कार किया टेलिग्राफ के माध्यम से हम कुछ संकेतो द्वारा दूर दूर तक अपनी बात पहुचा सकते थे और जानते हो उन संकेतो को मोर्स कोड कहा गया क्या कहा गया मोर्स कोड अब तुम सब अपना दिमाग लगाओ और मुझे ये बताओ कि इससे इन संकेतो को मोर्स कोड ही क्यों कहा गया इनके नाम से बिल्कुल ठी इसके बात बारी आती है टेलीफोन की टेलीफोन के बारे में तुम सब ने सुना होगा हाँ देली तुम लोगों के घरों में भी होगा हाँ देली अच्छा ये बताओ टेलीफोन का उप्योग हम क्यों करते है देलीफोन के द्वारेHS हम दूर दूर तक किसी से भी कहीं भी बातें कर सकते हैं बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक बताया तुमने टेलिफोन के माध्यम से हम कहीं भी, कभी भी, किसी से भी, कितनी भी दूर बात कर सकते हैं तुम जानते हो टेलिफोन की खोच किसने की थी? हाँ दीदी जी किसने की थी? ग्रहाम बेल बिल्कुल ठी, ये देखो, ये हैं अलिक्सेंडर ग्रहाम बेल यह अमेरिका के विज्ञानिक थे, इन्होंने 1876 में टेलीफोन का आविश्कार किया और तुम तब देखी रहे हो, टेलीफोन हमाई लिए कितना उप्योगी है हाँ देडी अच्छा बच्चो तुम यह जानना चाहोगे कि टेलीफोन के माध्यन से हम इतनी दूर दूर तक बात कैसे पहुचा लेते हैं हाँ देडी जानना चाहोगे ना हाँ देडी अच्छा अब मुझे यह बताओ कि तुम लोग सड़क के किनारे जाते हुए कभी खंबे देखें हाँ देडी किषीज के खंबे होते हैं वो विज्ली के विज्ली के और खंबे कोई नहीं देखें तुमने वाँ हाँ देखें देडी तेलीफोन के टेलीफोन के बिल्कुल ठीक मैं यही जानना चारी थी कि तुम लोगोंने कभी सड़क के किनारे टेलीफोन के खंबे देखे हैं कि नहीं देखे अच्छा जब तुमने खंबे देखे तो ये भी देखा होगा कि उसमें तार लगे होते हैं हादी दी एक इस्थान से बाद दूसरी ओस्थान तक कैसे पहुंचती है? Τारों के माधियम से लेकिन बच्चे तुम यह भी जानते होगे कितारों के मात्यम से हम सबиваем जो सूछनाय पहुंचाते हैं उसमें इक दिक्कत भी आ सकती है जानते हो क्या? नहीं ना? नहीं दीदी देखो तुमने नदी देखी होगी कही जगा नदी होती है, कही जगा पहार होते हैं, कही जगा खाई हो जाती है तो इन इस्थानों पर तार ले जाना थोड़ा मुश्किल काम है है ना और उन इस्थानों पर खंबे गाड़ना भी उतना ही मुश्किल है तो अब क्या किया जाए मैं तुम्हें बताती हूँ इसके लिए भी एक वैज्ञानिक थे हैंज वो जर्मनी के रहने वाले थे उन्होंने एक प्रणाली खोश निकाली जिसे बेतार के तार की प्रणाली कहा गया क्या था गया बेतार के तार बेतार के तार की प्रणाली इसमें क्या कहा गया ठीक से बताईए बेतार के तार की प्रणाली इस प्रणाली में क्या होता था कि जो पुछनाय होती थी जो बाती होती थी उसे विधु चुमбकीय तरंगों में परिवर्धित कर दिया जाता था किसमें बुदू चुम्बकी एक अरों में परिवर्तित कर दिया जाता थी और उनके इसी अविशकार पे इसी बेतार की तार की प्रणाली पर मारकोनी नाम के विख्ञानिक ने रेडियो खोजा आप खो जिया रेडियो रेडियो यह आप सबने सुना है आदि रेखा है क्या सुनते हैं आप रेडियो पर समाचार सुनते है औ। ऑर भी कई तरह की काड-क्रवं सुनते है ना रेडियो हमाय लिए सिर्फ मनुरंजन का था नियो बलकि से ronique कालिक्रव भी उन्ते है ou यह देखिए, यह है मारकोनी, इन्होंने रेडियो की खोची थी, है ना, यह इतली के रहने वाले थे, अच्छा बच्चो आप मुझे यह बताईए, कि आपने देखा कि दूर संचार हम टेलीफॉन से भी करते हैं, ठीक, यह जी जी और दूर संचार हम रेडियो से भी कर लेत यह टेलीफॉन के द्वारा हम बातें कर सकते हैं, और रेडियो से हम गाने सुन सकते हैं, ठीक, कहा रहे है वैसे तुम, लेकिन तुमने यह भी तो सुना कि टेलीफॉन के तार के दौरा हम अपनी बात को एक इस्थान से दूसरी इस्थान ते कोँच आते हैं, है ना, हा दे उसके अलावा एक और बहुत महत्वपूर अंतर है कि टेलीफोन से हम एक समय में सिर्फ एक इंसान से बात कर सकते हैं, ठीक? जबकि रेडियो में जो कारिक्रम होते हैं, जो बाते बताई जाती हैं, वो एक समय में सेकड़ो इंसान सुन सकते हैं, है कि नहीं? तो अब आप रेडियो हो गया, टेलीग्राफ हुआ, टेलीफोन हुआ, अब रेडियो भी हो गया, जिसके बाद हम बढ़ते हैं, एक ऐसे राविशकार की तरफ, जिसने दूर संचार में बहुती महत्वपूर्ण योगदान दिया, वो एक तरह से कहुत अकरांती ला दी, जा अच्छा, तुम सबके घर में टेलीविजन है, हाँ दी, ये जानते हो कि टेलीफोन किसने टेलीविजन का विशकार किसने किया, नहीं, ये तश्वीर देख रहे हो, हाँ दी, ये है जे एल बेयर्ट, जे एल बेयर्ट, स्कॉट्लेंड के वैग्यानिक थे, उन्होंने उन् देखते हो, कारीकरम देखते हो, और क्या गानेमाने भी सुनते हो, पिचल भी देखते हो, हाँ देली, तो ये सब तो मनो devamयरंजन की बात हुई, उसके एलावा से सिभ्षा प्रत कारिकरम भी देखते है यानि मनोरंजन के साथ साथ यह हमारे हमें सिक्षा भी प्रतान करता है है ना हा देदी लेकिन बच्चो इसमें भी अभी एक दिक्कत थी टेलिविजन या रेडियो के लिए बड़े बड़े टावर लगाया जाते थे यह देख रहे हो यह एक टीवी टावर है ना हा देदी तो टीवी टावर के माध्यम से भी धिक्कते होती थी वही धिक्कते समझ लो जैसे अभी मैंने बताया टेलिफोन में तार ले जाने पड़े यह टावर ले जाना और लगाना यह भी एक दिक्कती थी है ना लेकिन वैग सेटलाइट यानि उपग्रह आकाश में भेज दिये जाते हैं और इन उपग्रहों में इतनी शक्ति होती है कि वो किसी भी सूचना को जो भी भेजी जाया उनको तक उसे एक समय में पूरे संसार तक में दिखा सकते हैं उसे सेटलाइट कम्यूनिकेशन भी कहते हैं ठीक है या सकते हैं हाँ अपनी बात को दूर दूर तक पहुचा सकते हैं न यहीं किया नचाते हैं न तुम जिदी अच्छा तुम बताओ दूर संचार के कौन कौन से मातियों मैंने बताया तुम्हेद्धियो टेलिवीजन, तेलिग्राफ तुम टेलीफॉन टेलीफून टेलीफॉन अगले कारिक्रम में हम तुम्हें विज्ञान के विशे में और भी बहुत रोचक जानकारिया देंगे